नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल जीत की तियारी में दोस्तों मैं एक और नई जोब आपके लिए लेके आच चुका हूँ जो की है एर इंडिया में की एक गौर्मेंट जोब हो सकती है कौन कौन इसे प्लाइ कर सकता है और कैसे आप यह जोब ले सकते हैं सारी चीज में आपको भी बता देता हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको जो भी नई गवर्मेंट जोब आएगी उसका आपको पता सबसे पहले सिल जाएगा और साथ में इस बैल आइकन को भी दबा लेना दोस्तो तो जो ओफिशन नोटिफिकेशन है जो की एर इंडिया दोवारा जारी किया गया है मैंने वो आपके सामने खोल दिया है तो इसे कौन-कौन भर सकते तो पहले बात तुम करेंगे यह तो इससे और इंडिया गर्सकते हैं यहां पर लिख रखा है चाहिए वह मेल हो या फीमेल हो चाहिए वह SCST जर्णल किसी भी केटेगरी से आता हो वह इस फोंग को भर सकता है पर आप यहां पर देख रहा हूं कि यहां पर सिफ गुवा लिख रखा है तो इसका क्या मतलब हुआ कि यह जो आपकी जोब लोकेशन किया जाएगा ठीक है दोस्तो आगे बात करते हैं इसमें कितनी वेकंसी मिल रही है सिक्योर्टी एजेंट वे दीखें यहां पर हर कैटेग्री वाइस डिवाइड कर रखा है और टॉटल वेकंसी आपको मिल रही है सिस्ट्टी वॉर ग्रेटेंसी दोस्तों झीग है आगे कोर्स होता है एर इंडिया दुआरा जो अगर आपने कोर्स के लिए कर रखा है तो तो आपको सिर्फ दिने इंटर्व्यू ठीक है जो का जो कि आपका 29 सप्टमबर को होगा इस एड्रेस पे ठीक है पर अगर आपने ये कोर्स नहीं कर रखा है तो उनके लिए क्या रहेगा त ठीक है आगे बात करते हैं मिस्वे एलिजिबिल्टी की बात करते हैं तो वह इद बता रखा है यहां पे कि जिनने एवी एस एसी क्वालिफाइड है और जो नहीं है तो इनके लिए तो बता रखा है कि या आपको मस्ट पोजेज बी सी एस बेसिक और ट्वेल्डे न्यू पै करेंके बात करें लेते हैं एज लिमेटाइड जो आपकी रहेगी वह यहां पर रहेगी जर्ल के लिये है और paterson की सी ऊक्याश्य के लिए उनके पास यह कोर्स की certificate है उनके लिए ना ही physical होगा ना ही return exam होगा और सिर्फ एक सिफ personal interview करा जाएगा ठीक है पर जिनके पास certificate नहीं है सिर्फ graduation की degree उनको आप फिजिकल टेस्ट भी होगा return exam भी होगा और interview भी होगा दोस्तों ठीक है आगे बात कर लेते हैं इसके लिए जो height criteria के लिए मांग रखा है journal के लिए मांग रखा है male candidates के लिए 170 cm female के लिए 157 cm SC और OBC लोगों के लिए 165 for men and 155 for women ठीक है और जो हमारे candidate गोर्खा और नोर्थी स्टेट से आते हैं हिली सेलरी देगी वो रहेगी 18,360 से लेके प्लस आपको 1000 का यहां पर जो है प्लाउंसे मिल जाएंगे दोस्तों आपकी तकरीब साड़े 19-20 जार तक आपकी जो सेलरी पढ़ेगी दोस्तों स्टार्टिंग में जब आप जोब लगोगे ठीक है अब इसमें ध्यान से सुनना आप मैं आपको चिकले के लिए चीज़ उता देता हूं देखे ए वी सी सी वाले कैंडिडेट्स को तो बताया था कि सिर्फ इंटर्व्यू है तो उनका तो भी इंटर्व्यू होगा 29 तारिक को ठीक है एड्रस उपर लिख रखा था आप वहां से देख लेना अब जो नोन एन एवी सी सी कैंडिडेट्स है उनकी लिए क्या रहेगा तो देखो भी आ उनको 30 September को जाना है इस एड्रस बेना था मैंने ठीक है उनका सबसे पहले होगा Pat अबivid फिजिकल एंडरेंस टेस्ट ठीक है उनका सबसे पहले होगा टेस्ट ठीक है जिसमें आपको सो मीटर भागना होगा 16 सेकिंड में ठीक है अगर आपने किलियर कर लिया तो उसके बाद आपका एक रिटन एक्जाम होगा ठीक है रिटन एक्जाम में आपकी जैर्णल नोलेज और एप्टिट्यूड टेस्ट आपका किया जाएगा यहां पर कोई भी नेगिटिव मार्किंग नहीं होगी दोस्तों तो मैं तो कहूंगा इस जोब को देखने जरूर जाना काफी अच्छी जोब है मिलगी तो भी है क्या बले-बले हो सकती है ठीक है दोस्तों कॉलिफाई इन रिटन टेस्ट जो रिटन टेस्ट में कॉलिफाई हो जाएंगे उनको परसनल इंटर्व्यू के लिए बुलाए जाएगा ठीक है आपक जो इंटर्व्यू होगा वह को आपका एक स्थेट बर को 30 स्टमबर अर्टन टेस्ट और एक अक्टुबर को आपको आपका गडिएग दोस्तों ठीक है अब हाउ टो प्लाई कहसे करना है तो आपको एक स्टल सबनुद्ट में होगी यह जो एक्सृत्रेयं रहेगी इसकी मै आपको उसका link जो है description में दे दूँगा आप वहां से download कर लेना और जो मैं PDF पढ़ रहा हूँ अगर आपको इसकी भी ये भी पढ़ना हो तो इसका भी link में description में दे दूँगा अब वहां से भी इसे download करके पढ़ सकते हैं दोस्तों ठीक है तो आपको ये भरना होगा ठीक है अगर आप चाहे तो website से भी ले सकते हैं पर मैंने link दे दूँगा इसका टेंशन लेने की जूरत रही है ठीक है उसमें आपको अपने सारी date of birth education जो भी चीज़े हैं वो सारी भर ड्राफ्ट दुआरा करनी होगी दोस्तों एर इंडिया के पास ठीक है दोस्तों जो आपके फीस रही वो नोन रिफंडेबल रहेगी तो चलो यही थी बात दोस्तों अगर कुछ भी हो और भी doubt हो आपको इससे related ठीक है तो आप comment box में लिख देना उसका जवाब मैं आपको जरूर दूंगा दोस्तों ठीक है और आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुद्धे क्यों कि ऐसे सी वीडियो हम रोज लाते रहते हैं धन्यवाद दोस्तों